नमस्कार दोस्तों, Quality HUB India के इस प्रोग्राम में मैं aryanviswakarma आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए मैनेजमेंट हर तरह की कोशिशें करता है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट इसमें यह होता है कि मैनेजमेंट का जो ऑब्जेक्टिव है वो क्लियरली अलाइन हो बॉटम पॉइंट तक, यानी कि टॉप मैनेजमेंट के लेवल से लेके middle management, junior management, front liner, सभी के Objectives में क्लैरिटी हो, सबका अलाइनमेंट प्रॉपरली हो, सबको अपने रोल के बारे में क्लैरिटी हो। जब ये होता है तब कंपनियां भी सक्सेसफुल होती है। इसी को ध्यान में रखते हुए Management by Objective ये एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो कि इंडस्ट्री में इस्तेमाल किया जाता है। तो हम इस प्रोग्राम में इसको एक्सप्लोर करेंगे और जानेंगे कैसे Management by Objective किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है, ऑर्गेनाइजेशन के सक्सेस के लिए और इंडिविजुअल के सेटिस्फैक्शन को इंप्रूव करने के लिए भी। लेकिन प्रोग्राम को आगे बढ़ाने से पहले सारे नए व्यूअर्स को मेरा रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अगर पसंद आया, कुछ सीखने के लिए मिला तो उसके लाइक करना ना भूलें और इसका लिंक अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर करें। चलिए प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। तो दोस्तों, जब हम Management by Objective की बात करते हैं तो कंपनियां अगर ऑब्जेक्टिवली काम नहीं करती है, उनके कुछ ऑब्जेक्टिव अगर सेट नहीं होते हैं जो कि प्रॉपरली मेजरेबल हो, तो क्या होगा, कंपनी फिर चली जा रही है, कोई डायरेक्शन नहीं है, डायरेक्शनलेस चल रही है और ये लॉन्ग रन में अपने विजन को, अपने मिशन को कुछ अचीव नहीं करेगी। इसके लिए बहुत जरूरी है कि कंपनी का कुछ ना कुछ ऑब्जेक्टिव होना चाहिए, ऑब्जेक्टिव में लोगों को क्लैरिटी होनी चाहिए जिससे कि इंडिविजुअल का परफॉर्मेंस और ऑर्गेनाइजेशन का परफॉर्मेंस भी बना हुआ रहे। तो दोस्तों, ये जो कॉन्सेप्ट है Management by Objective, इसे बहुत ही पॉपुलर मैनेजमेंट गुरु जिसे हम कह सकते हैं पीटर ड्रकर, आप जो फोटोग्राफ देख रहे हैं पीटर ड्रकर का, इनको मैनेजमेंट गुरु के नाम से जाना जाता है। इन्होंने काफी सारे किताबें लिखी हैं और बहुत सारे कॉन्सेप्ट भी इन्होंने दिए हैं। तो उनका एक पॉपुलर किताब है 1954 का, the practice of management, इसमें उन्होंने Management by Objective कॉन्सेप्ट का जिक्र किया है। तो पर्पस क्या होता है Management by Objective का? अल्टीमेटली जब तक कंपनी का ऑब्जेक्टिव टॉप लेवल में ऑब्जेक्टिव सेट नहीं हो, और ऑब्जेक्टिव भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि कुछ भी लिख दिया कि हम बहुत अच्छा करेंगे, है ना। सपोज फॉर एग्जाम्पल एक कंपनी है और वो वाशर बनाती है या बेयरिंग बनाती है या कुछ भी ले लीजिए, गास्केट बनाती है, मोटर बनाती है, कैमरा बनाती है, कुछ भी बनाती है, और उन्होंने अपना ऑब्जेक्टिव सेट किया हम बहुत अच्छा इस बार करेंगे, तो क्या होगा अगर कंपनी ने अपना टारगेट या विजन अगर इस तरीके से सेट किया कि हम बहुत अच्छा करेंगे, तो बाकी डिपार्टमेंट हेड क्या करेंगे, वो भी लिखेंगे अपने टारगेट में या अपना विजन में लिखेंगे कि हम भी बहुत अच्छा करेंगे। अभी बहुत अच्छा किसके लिए अच्छा है, किसके लिए कितना अच्छा अच्छा है, ये बड़ा कंफ्यूजिंग सा रहेगा। आप इसको मॉनिटरिंग कैसे करेंगे, आप इसको मेजर कैसे करेंगे, आप कैसे जानेंगे कि परफॉर्मेंस अचीव हुआ है कि नहीं हुआ है। इसलिए दोस्तों ये कुछ नंबर में होने चाहिए और इसी के लिए हम लोग स्मार्ट टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं, जिसमें कि हम स्पेसिफिक, मेजरेबल, अचीवेबल, रिलेवेंट और टाइम बाउंड की बात करते हैं। यानी कि Measurement by Objective में हम जो ऑब्जेक्टिव सेट करते हैं, सबसे पहले सेट करेंगे ऑब्जेक्टिव कंपनी लेवल का।
यानी कि ऑर्गेनाइजेशन लेवल में पहले ऑब्जेक्टिव को सेट करो, हम एक एक लेवल करके नीचे आते जाएंगे और सभी के ऑब्जेक्टिव को सेट करते जाएंगे। ऑब्जेक्टिव सारे के सारे स्मार्ट होने चाहिए, प्रॉपरली अलाइंड होने चाहिए। जब ये प्रॉपरली अलाइंड रहेंगे और सबके स्मार्ट रहेंगे तो क्या होगा, सब लोगों को क्लैरिटी मिलेगी कि मुझे क्या करना है, कैसे करना है, और अपनी टीम को भी वो क्लैरिटी दे सकते हैं। क्योंकि बहुत सारी कंपनियों में ये इशू रहता है क्या कि लोगों को पता ही नहीं होता है कि मुझे करना क्या है, हमारा टारगेट्स क्या है, मेरी रोल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है। सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो बहुत सारे लोगों में यही रहता है, जब वो कंपनियों को छोड़ते हैं तो टिपिकली जब एग्जिट इंटरव्यू लिया जाता है तो बहुत सारे लोग कंसर्न रहता है कि सर बॉस ने तो कभी बताया ही नहीं कि मेरा रोल क्या है, क्लैरिटी ही नहीं मुझे। कहीं बोल देते हैं ये करो, कहीं बोल देते हैं वो करो, और उसके बाद में जब परफॉर्मेंस अप्रेजल होता है बोलते तुम्हारा परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है, जबकि मुझे ईयर के बिगिनिंग में अगर बता दो कि तुमको ये करना है तो मैं प्रॉपरली उसको कर लूँ, तुम्हारा टारगेट ये है। तो जब तक ये क्लैरिटी लोगों को मिलेगी नहीं तो क्या होगा, इंडिविजुअल भी अपने टारगेट को अचीव नहीं करेगा और कंपनी भी सफर करेगी, कंपनी भी अपने टारगेट को अचीव नहीं कर पाएगी। और इसी के लिए हम मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव की बात करते हैं। तो दोस्तों मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए या इसको सेट करने के लिए कुछ इंपॉर्टेंट चीजों को ध्यान में रखना जरूरी है। आइए जरा उनको एक एक करके एक्सप्लोर करते हैं। जब मैनेजमेंट की बात करते हैं तो उसमें बहुत सारी चीजें आती है। एक तो सबसे पहले होता है कि कुछ विजन, कुछ मिशन या कुछ तो ऑब्जेक्टिव वगैरह सेट करना टॉप लेवल के हिसाब से, ताकि लोगों को क्लैरिटी रहे कि भैया करना क्या चाह रही है कंपनी, ठीक है ना। उसके बाद में बहुत सारी चीजें और भी आएंगी, लोगों के रोल रिस्पॉन्सिबिलिटी को क्लियर करना, ऑर्गेनाइजेशन के चार्ट को बनाना, रोल में प्रॉपरली अलाइनमेंट करना, प्रॉपरली रिव्यू मैकेनिज्म रखना वगैरह वगैरह। इन सारी चीजों को अगर आप प्रॉपरली सेट करेंगे तो कंपनी भी तरक्की के रास्ते पे चलेगी और अपने अपने ऑब्जेक्टिव को अचीव करेगी। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ये मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस में मैंने काफी सारे ऑर्गेनाइजेशन में काम किया है, सीनियर लेवल में काम किया है और मल्टीपल प्लांट हेड्स के, बिजनेस हेड्स को हम लोग रिव्यू किया करते थे। और जब भी रिव्यू होता था तो रिव्यू के दौरान में हमेशा ऑब्जर्व किया गया है कि रोल की क्लैरिटी, उसके बाद में विजन की क्लैरिटी, ऑब्जेक्टिव में मेजरेबल टर्म का ना होना, ये फेलियर्स का बहुत बड़ा रीजन होता है। और इसके बाद में प्रॉपरली उसका रिव्यू ना होना, लोगों में सपोर्टिंग, अ, इन्वायरमेंट ना होना, तो इन्वायरमेंट भी बहुत जरूरी होता है कि प्रॉपर इन्वायरमेंट भी हो कंपनी को सक्सेसफुल बनाने के लिए और इंडिविजुअल को भी एक एटमॉस्फेयर प्रोवाइड करने के लिए जहां पर कि वो भी ढंग से काम कर पाए। तो पहला इंपॉर्टेंट चीज हो गया सेटिंग ऑब्जेक्टिव। अब सेटिंग ऑब्जेक्टिव में क्या करेंगे, ऑब्जेक्टिव पहले हम कंपनी के लिए करेंगे सेट, उसके बाद में डिपार्टमेंट वाइज या जितना भी बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है, फॉर एग्जांपल अगर आपका बहुत बड़ा ग्रुप है तो पहले टोटल ग्रुप लेवल में एक जो सीनियर मैनेजमेंट टीम रहेगी एक ऑब्जेक्टिव सेट करेगी। तो प्लांट लेवल का प्लांट स्पेसिफिक फिर ऑब्जेक्टिव सेट हो जाएगा। फिर प्लांट लेवल में जितने भी हेड ऑफ द डिपार्टमेंट्स हैं उनके ऑब्जेक्टिव सेट हो जाएंगे। फिर उसके बाद में नीचे नीचे इस तरह से चलेंगे। इसे हम पॉलिसी डिप्लॉयमेंट, जिसे कि आप जापानीज में होसिन कानरी कहते हैं, कि पॉलिसी जो है टॉप लेवल से कैसे नीचे के लेवल की तरफ में स्टेप बाय स्टेप मैनर में डिप्लॉय होती है। बहुत से जगहों में फेलियर का यह भी कारण होता है कि टॉप लेवल में टॉप मैनेजमेंट ने कुछ विजन तो बना लिया है या कुछ ऑब्जेक्टिव तो बना लिया है, लेकिन नीचे तक कैसे उसको डिप्लॉय करें इसके बारे में क्लैरिटी नहीं है। तो दोस्तों, वैसे Quality HUB India में हम इसके बारे में कंसल्टिंग भी करते हैं। अगर आपके ऑर्गेनाइजेशन में अगर इस तरह से कोई चैलेंजेस वगैरह है, कोई आप ट्रेनिंग प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करवाना चाहते हैं या आप कंसल्टिंग की अगर आपकी कोई रिक्वायरमेंट है तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हम आपके कंपनी में आके आपके इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में आपको हम हेल्प करेंगे। तो वापस आते हैं टॉपिक पे, हमने क्लियर किया सेटिंग ऑब्जेक्टिव। तो ऑब्जेक्टिव कहाँ सेट करेंगे? ऑर्गेनाइजेशन लेवल का, उसके बाद नीचे नीचे करके हर एक लेवल में आएँगे। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज आपको ध्यान रखना है दोस्तों, पार्टिसिपेटिव goalsetting. तो जो भी आप गोल सेट करेंगे, टिपिकली ऊपर के लेवल से, यानी कि जब हम विजन बनाते हैं तो विजन के बाद में आपका मिशन बनता है, मिशन के बाद में आपका गोल बन सकता है और इनके लिए अलग-अलग पॉलिसीज बनती है, अलग-अलग डिपार्टमेंट की पॉलिसीज बनती है और उसके बाद में जो गोल बनता है ये भी आपका स्मार्ट होना चाहिए। लेकिन आपको इंश्योर करना है कि जब आप goalsetting करें, चाहे किसी भी लेवल में हो, टॉप लेवल में भी हो रहा हो, तो रिलेवेंट रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए अलग-अलग स्टेक होल्डर्स का। अगर आप कंपनी लेवल में भी कर रहे हैं तभी भी आप इंश्योर करें कि जो अलग-अलग डिपार्टमेंट्स के जो रिप्रेजेंटेटिव है या डिपार्टमेंट हेड्स हैं या वाइस प्रेसिडेंट है या डायरेक्टर्स हैं, जो भी हैं, वो कंपनी के साइज पर डिपेंड करता है, कॉम्प्लेक्सिटी पर डिपेंड करता है, उनका से होना चाहिए, उनका पार्टिसिपेशन होना चाहिए। जब तक उनका पार्टिसिपेशन नहीं रहेगा तब तक क्या होगा, फिर वो बाइन नहीं आएगा और बाद में दिक्कत होगी। फिर क्या होगा, गोल जो है या जो टारगेट जो है ये थोपा हुआ सा लगेगा। फिर क्या होगा, बंदे उसको ओन नहीं करते हैं, उनको लगता है कि यार किसी ने सेट करके हमको दे दिया, तुम करो, मुझसे तो पूछा ही नहीं, मेरी राय क्या है, मेरा क्या चैलेंज है, मेरे क्या इश्यूज हैं। जब तक मुझे पूछोगे ही नहीं तो मेरी चीजें तो तुमने समझा ही नहीं, है ना। तो वो ओनरशिप नहीं आती है और कहीं ना कहीं जाके बाद में कंपनियाँ अटकती है। ये अक्सर मैंने देखा हुआ। तो इसलिए आप इंश्योर करें कि पार्टिसिपेटिव goalsetting हो, कि अलग-अलग लेवल में, जिस भी लेवल में आप goalsetting कर रहे हो, तो रिलेवेंट स्टेक होल्डर्स को, चाहे वो इंजीनियर हो, जूनियर इंजीनियर हो, चाहे आपके मैनेजर्स हों, अलग-अलग डिपार्टमेंट से या अलग-अलग स्टेक होल्डर से। फॉर एग्जांपल, आप एक ही डिपार्टमेंट का कर रहे हैं goalsetting, प्रोडक्शन का ही कर रहे हैं, तो प्रोडक्शन के जो आपके अलग-अलग एरिया के जो सुपरवाइजर्स हैं, मैनेजर्स हैं, उनको आप इन्वॉल्व करें गोल को सेट करने के लिए, ताकि उनको भी क्लैरिटी रहे और वो भी अपने इनपुट्स आपको प्रोवाइड कर सके और बाद में फिर उसको ओन भी करते हैं। ये ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर नेक्स्ट हो गया इंपॉर्टेंट चीज, परफॉर्मेंस मॉनिटरिंग। आपने इन्वॉल्व तो कर लिया, सेट भी कर लिया, अब आपने उस पर काम करना शुरू कर दिया है। तो जब आप काम करना शुरू करें तो परफॉर्मेंस मॉनिटरिंग करना भी जरूरी है, यानी कि ट्रेंड मॉनिटरिंग करते जाएँ अलग-अलग चीजों का, अलग-अलग फ्रीक्वेंसी के हिसाब से, तरह-तरह के आप इसमें डैशबोर्ड बना सकते हैं। डैशबोर्ड को अलग-अलग जगहों पर आप डिस्प्ले कर सकते हैं, बहुत सारे स्ट्रैटेजिक पॉइंट पे आप उसको डिस्प्ले कर सकते हैं। आप इसका ऑनलाइन भी सिस्टम रख सकते हैं, बहुत सारे सॉफ्टवेयर ही आते हैं, आप उनका भी इस्तेमाल कर सकते हैं ऑनलाइन ट्रैक करने के हिसाब से। मैनेजमेंट रिव्यू भी इसका होना चाहिए कि टाइम टाइम देखें कि सही तरीके से चल रहा है कि नहीं चल रहा है, जो भी इनिशिएटिव हमने लिया हुआ है। क्योंकि जब तक परफॉर्मेंस मॉनिटरिंग होगा नहीं, आपको पता कैसे चलेगा कि टारगेट तो हमने सेट कर दिया था, अब ये चल रहा है कि नहीं चल रहा है, कहीं किसी को कुछ हर्डल तो फेस नहीं हो रहा है, कहीं किसी को कुछ रिसोर्सेज तो नहीं चाहिए, है ना। अब इंप्लीमेंटेशन करने से पहले इनफैक्ट आपको पहले आपको चेक करना है कि आपके जूनियर जो हैं उनको कहीं पर कुछ सपोर्ट की रिक्वायरमेंट तो नहीं है in terms of relevant resources, infrastructure. Resources में आपका मैन पावर हो सकता है, टूल टैकल्स हो सकता है, मशीनरी हो सकता है, सॉफ्टवेयर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो वो सारे चीज़ें, या कहीं पर डायरेक्शन चाहिए होगा, कहीं पर कुछ गाइडलाइन चाहिए होगा, वो सारी चीज़ों का भी आप इंश्योर करें। और फिर ऑफकोर्स परफॉर्मेंस मॉनिटरिंग तो आपको करना ही करना है कि चीज़ें ट्रैक पर है कि नहीं है, और कहीं पर अगर लगता है कि कुछ गड़बड़ हो रही है तो फिर उसको एक्शन ले लें। नेक्स्ट पॉइंट जो कि मैंने अभी जस्ट बताया था आपको, फीडबैक एंड इवोल्यूशन, यानी कि जो परफॉर्मेंस आप देख रहे हो उसका इवोल्यूशन करते रहो, सही चल रहा है कि नहीं चल रहा है। अगर सही नहीं चल रहा, कहीं पर कुछ अटक रहा है, वापस ट्रैक में लाओ, यानी कि ऑफ ट्रैक हुआ नहीं कि वापस ट्रैक में लाना है। तो इसके लिए जरूरी है कि टाइमली रिव्यू मॉनिटरिंग उसका होता रहे। अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे उसको रिव्यू करें, अलग-अलग लेवल पर करें, ताकि हर एक जो कंसर्न स्टेक होल्डर्स हैं उनका पार्टिसिपेशन हो और आपको पता चलेगा कि आप कितना अचीव करने वाले हैं, आपने जो अपना टारगेट सेट किया था। अगर रेगुलर मॉनिटरिंग करेंगे तो आपको क्लैरिटी भी रहेगी, और अगर आप फेल भी करने वाले हैं तो आपको पता होगा कि मैं कितना फेल करूंगा, आप श्योर होंगे कि मैं अचीव कर लूंगा या मैं सरपास करूंगा। नहीं तो क्या होगा, ईयर एंड में फिर आपको झटका लगेगा कि यार मैंने टारगेट तो लिया था इतना करने का, फॉर एन एग्जाम्पल 100 करोड़ का सेल था, आपने टारगेट लिया था इसको 150 करोड़ करना है, 130 करोड़ करना है, अब हुआ कितना है, 90 करोड़ हुआ, यानी कि पिछले साल से भी कम हो गया। अगर आप मॉनिटरिंग ही नहीं कर रहे थे तो आपको पता ही नहीं चलेगा। अगर आप रेगुलर बेसिस में उसको मॉनिटरिंग करते रहेंगे, ट्रैक करते रहेंगे month on month, week on week, तो कहीं पर भी अगर गड़बड़ हो रहा है तो वहीं पर आपको मैसेज मिलेगा और आप वहीं पर पिच इन करेंगे और उसको रिव्यू करेंगे कि भैया कहाँ गड़बड़ हो रही है, कौन से प्लांट, कौन से यूनिट, कौन से डिपार्टमेंट से प्रॉब्लम हो रही है, कहाँ पर हमको फोकस करना है, उस बॉटलनेक पर फोकस करके उसको हटाइए। तो इससे क्या होगा, चीजें ट्रैक पे आएंगी। और ऑफकोर्स पांचवा पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, चीजें अगर सही चलती है तो रिवार्ड एंड रिकग्निशन होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों लोगों का motivation बहुत जरूरी है। अगर motivation नहीं होगा तो लोग कैसे काम करेंगे, तो इसलिए सूटेबल तरीके से रिवार्ड एंड रिकग्निशन भी होते रहना चाहिए। जो अच्छे काम कर रहे हैं उनको रिवार्ड दीजिए और जो सही काम नहीं कर रहे हैं उस पर एक्शन भी होना जरूरी है। तो रिवार्ड एंड रिकग्निशन बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा होता है मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव का। और finally six point, adjustment of objective. जो भी आपने ऑब्जेक्टिव लिया था, जिसे आपने शुरुआत की थी, अगर कहीं पर लगता है कि आप अचीव करने वाले हैं, सरपास कर लिया है आपने, तो उसको चेंज कीजिए। फॉर एन एग्जाम्पल, जैसे मैंने बात की 100 करोड़ का टारगेट था सेल करने का, या 150 करोड़ का टारगेट था, अब आपको लगता है कि छह महीना आठ महीना हो गया है और पचास करोड़ तो कम से कम हो जाना चाहिए था, साठ करोड़ हो जाना चाहिए था, अब हुआ है बीस करोड़, जो भी रीजन था, तो क्या आपको अगले छह महीने में टारगेट को कुछ रिवाइज करना है, कुछ अलग चीज करना है, तो वो एडजस्टमेंट ऑफ ऑब्जेक्टिव भी जरूरी है। क्योंकि दोस्तों जो टाइम बचा हुआ उसमें बेस्ट क्या कर सकते हैं जो कि थोड़ा सा स्ट्रेच भी हो, थोड़ा सा अचीवेबल भी हो, उसको रिवीजन करके उस पर एक्शन लेना बहुत जरूरी है। और ये तभी हो सकता है जब आप प्रॉपरली उसमें इन्वॉल्व हो, इंग्रोस्ड हो और टाइम टाइम आप उसका रिव्यू कर रहे हो। तो काफी सारी जगहों में आपका टारगेट अचीव हो रहा होगा, आपको थोड़ा सा और ऊपर एक लेवल लेके जाना है। फॉर एग्जाम्पल, आपने टारगेट लिया था सौ करोड़ अचीव करने का इस साल में, और आपका आठ महीने में ही ऑलरेडी आपका 95 करोड़ हो गया है, तो क्या आप दो करोड़ ही अचीव करेंगे बाकी टाइम में? नहीं, आप नया टारगेट ले लेंगे। मैं भी चलो 130 करोड़ आप करते हैं, ठीक है, और 130 करोड़ करेंगे तो सबको कुछ एक्स्ट्रा हमको रिवार्ड भी देना है, तो उसको भी सेट कर लीजिए। लोगों को motivation मिलेगा कि चलो हम नया टारगेट अचीव करते हैं, कुछ एक्स्ट्रा करेंगे तो हमको कुछ एक्स्ट्रा भी मिलेगा, है ना। तो उससे क्या होता है, एक अलग तरीके का एटमॉस्फेयर बनता है, लोग भी खुशी-खुशी काम करते हैं। तो दोस्तों अगर हम मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव की बात करते हैं तो पीटर ड्रकर के द्वारा दिया गया बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और मैनेजमेंट लेवल के लिए तो बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर मैनेजमेंट ऑब्जेक्टिवली काम नहीं कर रही है और सब्जेक्टिव तरीके से काम कर रही है कि जिस तरीके से चल रहा है चलने दो, धक्का मारो, गाली गलौज करो, कुछ नहीं होता है। प्रॉपर तरीके से, सिस्टमेटिक तरीके से काम करना है, प्रॉपरली उसको चीज़ों को ट्रैक करना, लोगों को फैसिलिटेट करना है, है ना, तो आप भी टारगेट को अचीव करेंगे और लोग भी आपका मोटिवेटेड रहेंगे और आपके साथ में रहेंगे। और बाकी दोस्तों अपने कैरियर को और आगे बढ़ाना चाहते हैं, नई ऊंचाई में लेके जाना चाहते हैं, तो हमारे ट्रेनिंग प्रोग्राम को जरूर एक्सप्लोर करें। Quality HUB India के ऐप को Google Playstore से या एप्पल के स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं। Quality HUB India के नाम से ही ऐप है और वहाँ पर हंड्रेड प्लस courses हैं, हिंदी में हैं, इंग्लिश में हैं courses हैं, हर एक लेवल के हिसाब से courses हैं। Six Sigma के courses हैं, लीन मैन्युफैक्चरिंग है, ऑडिटिंग courses हैं, प्रॉब्लम सॉल्विंग टूल टेक्निक्स हैं, बहुत सारे और भी टूल्स हैं और बहुत सारे courses हैं दोस्तों जो प्रोफेशनल करियर में आपको नई ऊंचाई में लेके जाने में आपको हेल्प करेंगे। काफ़ी नॉमिनल चार्जेस में हमारे courses हैं और अगर किसी तरह consultancy का रिक्वायरमेंट आपकी कंपनी में कोई ट्रेनिंग प्रोग्राम करवाना है तो उसके लिए भी आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हम हमेशा आपके साथ में जुड़ के एज एन इंडिविजुअल आपको कैरियर को ऊंचाई में लेके जाने में आपको मदद करेंगे और आपको कंपनी में भी, आप कंपनी के ऑब्जेक्टिव को अचीव करने में भी आपको हम सपोर्ट करेंगे। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया इसे लाइक जरूर कर लें, इसका लिंक अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर करें ताकि उनको भी कुछ नया सीखने का मौका मिले। और वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिख के हमें बताएं। आपके सुझाव हमें बेहतर वीडियो बनाने के लिए प्रेरित करते हैं। तो हमारे साथ बने रहने के दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। टेक केयर दोस्तों, जय हिंद।